दोस्तो आज कवर करेंगे सवीदान सभा के 20 से जादा क्योस्टन जो एक्जाम में बहुत जादा बार पूछे गए हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रही है और चैनल पर दोस्तो पहली बार आयो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए इसी तरह का एक सवीदान सभा के गठन के समय उसमें सदेश्य कितने थे तो 309 थे चलिए आप नेक्स देखते हैं दोस्तो नेक्स्ट सवीदान सभा की पहली बैठक कब हुई ओप्सन है दो दिसंबर आपको मिलते हैं ओप्सन भी 9 दिसंबर 1946 देखी दोस्तो सवीदान सभा की पहली बैठक कब हुई थी तो 9 दिसंबर 1946 को हुई थी बिल्कुल द्यान रखें दोस्तो एक्जाम ओरिंटेड क्योस्टन है सारे के सारे इसी तरह गब वीडियो हम बनाते हैं तो चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लीजिए पहले वर आयो तो नेक्स्ट सवीदान सभा के Sец Rem máquina स्थाई सदेशे कौन थे ओप्शन डॉक्टर भीम राउंबेट कर भी डॉक्टर राजैंतर प्रसाद सी डॉक्टर सचीदानथ सिना डी ओप्शन जवालाब नयрут ओप्शन C, Dr. Sachidhanant Sina देखें दोस्तो सविदान सभा के S-23 सदेशे को न थे तो ये हैं Dr. Sachidhanant Sina चलि नेक्स देखते हैं दोस्तो हमने S-23 सदेशे देख लिया अब देखेंगे S-23 सदेशे 11 दिसंबर 1946 को सविदान सभा के S-23 सदेशे के रूप में किसे चुना गया ओप्शन है जवाला नहरू B ओप्शन सरदार बलाम भाई पटेल C ओप्शन है Dr. भीम राव अंबेड़कर और D है Dr. राजेंदर परसा तो दोस्तो अपना राइट ओप्शन दीजिए ओप्शन D Dr. राजेंदर परसा देखे दोस्तो 9 दिसंबर को तो गठन हुआ सविदान सभा का और 11 दिसंबर को जो दूसरी बेटा गुई तो उसमें हमने 27 अदेशे चुन लिया था ठीक है पहले कौन दा है 27 अदेशे दो दिन के लिए सचीदान नसिना और 11 दिसंबर को आपने चुन लिये डॉक्टर राजेंदर परसाद 27 अदेशे चलिए नेक्स देखते हैं नेक्स्ट 13 दिसंबर 1946 को सविदान सभा में उदेश्य परस्ताव किसने परस्तूत किया ओप्शन मातमा गांदी बी ओप्शन है दोस्तो जवाला नहरू सी बल्लम भाई पटेल डी डॉक्टर राजेंदर परसाद दीजी अपना अंसर ओप्शन बी पिल्कुल जवाला नहरू देखे दोस्तो दो दिन बाद ही एक और उसके बैठक हुई सविदान सभा की 13 दिसंबर को और उसमें दोस्तो जवाला नहरू ने उदेश्य परस्ताओ परस्तूत किया था ठीक है चलिए अब नेक्स देखते हैं दोस्तो ये क्योस्तो बहुत ज़ाद है इंपोर्टेंट अब बिल्कुल ध्यान से पढ़े सविदान निर्मान के लिए कितनी स्मीतिया बनाई गई थी ओप्शन दस बारा पंदरा तेरा लगाई अपना राइट ओप्शन ओप्शन डी तेरा देख दोस्तो सविदान निर्मान के लिए कितनी स्मीतिया बनाई गई थी तेरा बनाईगी थी और ड्राफ्टिंग कमिटी उसमें से एक थी जिसने सविदान बनाया बिलकुल आगे पढ़ेंगे दोस्तों सारी चीज़े नेक्स देखते हैं नेक्स्ट सविदान सभा की सलाकार स्मिति के अध्यक्स कौन थे ओप्षन है डॉक्टर भीम राव उमबेडकर बी अन राव सी ओप्षन जवालन नहरू और डी ओप्षन है डॉक्टर राजिंदर परसाद तो दीजी अपना राइट ओप्षन तीन सेगन आपको मिलते हैं ओप्षन बी बी अन राव नेक्स्ट सविदान सभा की सलाकार स्मिति जो थी ना जो सलाई देती दी तो उसके अध्यक्स थे बी अन राव ध्यान रखेंगे चली नेक्स देखते हैं नेक्स्ट सब्विदान सबाग के संचालन समिती के अद्धक्स कोन थे? ओप्शन डॉक्टर राजिंदर परसाद, B. ओप्शन जवालन नहरू, C. बीमराव अंबेडकर, D. ओप्शन बल्लावाई पतेल, तो दीजी अपना राइट ओप्शन ओप्शन डॉक्टर राजिंदर परसाद, देखे दोस्टो सब्विदान सबाग के संचालन समिती के अद्धक्स कोन थे? डॉक्टर राजिंदर परसाद थे? चलिए नेक्स देखते हैं नेक्स्ट प्रांथ संचालन स्मीति के अध्यक्स कोन थे ओप्षन M.N.Rai, J.P. किर्पलानी, C. ओप्षन है दोस्तो बल्लम भाई पठेल, D.B.N.Rau ओप्षन C. बल्लम भाई पठेल देखे दोस्तो प्रांथ संचालन स्मीति के अध्यक्स कोन थे तो वो थे बल्लम भाई पठेल, चलिए नेक्स देखते हैं नेक्स्ट सविदान सभा की संगिये सकती स्मीति के अध्यक्स कोन थे ओप्षन जवारलाल नहरू, B. ओप्षन मातमा गांधी, C. भीमरा उम्बेडकर और D. ओप्षन है दोस्तो, J.B. किर्पलानी ओप्षन A. जवारलाल नहरू देखे दोस्तो सविदान सभा की संगिये सकती स्मीति के अध्यक्स कोन थे तो जवारला नहरू बनाएं गए थे, चलिए नेक्स देखते हैं दोस्तो, Most Important यह कमेटी है, इसके उपर बहुत सारे क्योशन पूछे जाते हैं देखे दोस्तो, सविदान सभा की प्रारूप स्मीति का गठन कब किया गया प्रारूप मतलब ड्राफ्टिंग कमेटी, ठीक है दोस्तो, उप्षन है 15 अगस्त 1947, 29 अगस्त 1947 और C उप्षन है 26 जनवरी 1947, D उप्षन है इनमें से कोई नहीं तो दोस्तो अपना राइट उप्षन दीजिए उप्षन B, 29 अगस्त 1947 देगे दोस्तो, सविधान सभा की जो प्रारूप समीती है जो ड्राफ्टिंग जिसों की, अपने सविधान की तो वो 29 अगस्त को बना दी गई थी उसके बाद उन्होंने काम स्टार्ट कर दिया गया था अब इसके उपर बहुत ही बैतरी बैतरी क्योस्चन देखेंगे आगे नेक्स देखते हैं नेक्स्ट, सविधान सभा के किस देशी रियासत के प्रतिनिदियों ने भाग नहीं लिया उप्षन, जम्मो कस्मीर, मैसूर, हैदराबाद, लखनाओ तो दीजी अपना राइट उप्षन उप्षन सी, हैदराबाद देखे दोस्तों, वो कौन सी देशी रियासत थी जिसके प्रतिनिदियों ने भाग ने लिया सविधान सभा में तो हैदराबाद थी चलि अब नेक्स देखते हैं में प्रतिनिदियों, सभीधान सभा की प्रारूप स्मीटी के आद्यक्स कौन थे उप्षन दाक्टर राजेंदर परसाद बू प्षन ड॥र बीमराव अम्भीटकर बादलांबाद पटेल ओप्षन बी डौक्टर बीमरावMMरावं की तो दोस्तो प्राएप समीटि का देखते भीम राव्व अंबेंड कर जो ड्राफ्टिंग कमेंट ही थी दोस्तो जिने सविदान बनाया उसके आद देखते भीम रावं जान रखेंगे दोस्तो नेक्स्ट सविदाब कगठन की मंग 17,895 में किसन ने की थी। most important कि वे ओपसन बाल गंगा दरतिलक B option राजा राम महों राय C option MN राय और D विपिन चंदरपल ओपसन A बाल गंगा दरतिलक देख दोसो सविदान के गठन की मंग सवर परतम 895 में हो गी थी और वो की थी बाल गंगा दरतिलक ने चलिए नेक्स देखते हैं next सविधान सभा का पहला अधिवेशन कहां हुआ option कॉलकता मुंबई दिल्ली लहोर दीजी अपना right option option C दिल्ली देखे दोस्तों सविधान सभा का पहला अधिवेशन कहां पर हुआ था तो दिल्ली के अंदर उआ था सब्विदान सबा में महिला सदेश्यों की संख्या कितनी थी ओप्शन 10,13,12,14 लगई अपना अंसर ओप्शन C,12 जान रखेंगे दोस्टो डॉक्टर भीमराव अंबेड कर कहां से सब्विदान सबा में निर्वाची थे option बंगाल लाहोर लखनव मैसूर option A बंगाल देखें दोस्तो डॉक्टर भीम राव मेड़कर कहां से सविदान सबाम निर्वाचित हुए तो दोस्तो बंगाल से हुए थे ठीक है चलिए next देखते हैं next बारते सविदान के निर्मान में कितना समय लगा option दो वर्स ग्यारा मैने अठारा दिन B option दो वर्स दस मैने अठारा दिन C option दो वर्स नो मैने अठारा दिन दोस्तो D option दो वर्स ग्यारा मैने बीस दिन option A दो वर्स ग्यारा मैने और अठारा दिन देखें दोस्तो बारते सविदान के निर्मान करने में कितना समय लगा था तो दो वर्स ग्यारा महिने और अठारा दिन ठीक है ध्यान रखेंगे चली नेक्स देखते हैं नेक्स्ट सविदान सभा की अंतिम बैठक कब हुई ओप्शन 23 जनवरी 1950 बी ओप्शन 24 जनवरी 1950 शी ओप्शन 25 जनवरी 1950 डी ओप्शन 26 जनवरी 1950 ओप्शन बी 24 जनवरी 1950 देख दोस्तों सविदान सभा की अंतिम बैठक हुई थी 24 जनवरी 1950 और 26 जनवरी को हमारे सविदान लागू कर दिया था पून रूप से चलिए अब नेक्स देखते हैं नेक्स्ट भारतिय सविदान को कब पारित किया गया ओप्शन 26 जनवरी 1950 बी ओप्शन 26 नॉमबर 1949 सी ओप्शन 2 ओक्टूबर 1950 डी ओप्शन 26 जनवरी 1921 ओप्शन B 26 जनवरी 1949 देखे दोस्तों मैंने पिछले क्योंचन में एक वर्ड लिया था कि 26 जनवरी 1950 को पून रूप से भारतिय सविदान इंप्लिमेंट कर दिया गया था लागू कर दिया गया था तो दोस्तों पून रूप से यानि कि कुछ बाग पहले हो चुका था तो वो है 26 नौबर 1949 यहां पर पूछा गया है कि बारती सविदान को कब पारित किया गया तो 26 नौबर 1949 को पारित कर दिया गया था दोस्तो तीन चार आर्टिकल यहां पर इंप्लिमेंट कर दिये गये थे लागू कर दिये थे लेकिन पूण रूप से जो अंतिम बैठे होई 24 जनौबरी को उसके बाद 26 जनौबर 1950 को पूण रूप से भारती सविदान को पारित किया गया ठीके दोस्तो यह लागू किया गया तो उम्मीद करता हूँ कि यह एक्स्पलेनेशन आपको बिलकुल समझ आये होगी 26 जनौबरी 1950 26 जनौबरी 1949 दोस्तो इसका आंसर बिलकुल दे पाये होंगे पिछले अगर एक्स्पलेनेशन देखा होगा ओप्शन स्री 26 जनौबरी 1950 देख दो अब पूर्ण रूप से 26 जनौबरी 1950 को लागू किया गया लेकिन पारित हो गया था जिसमें 2-3 आर्टिकल हमने स्टार्ट कर दिये गये थे लागू कर दिये थे तो वो था 26 जनौबर 1999 बिलकुल यह दोनों डेटे दियान रखेंगे दोस्तो इनमें डाउट होता है तो हम इसी तरह का वीडियो बनाते हैं दोस्तो जिसमें एक ही पूरा टोपिक होता है और पूरा उसमें सारे परसंट डाल दिये जाते हैं तो दोस्तो इसी तरह का वीडियो देखना पसंद करते हो और पहली बार आयो चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए नोटिफिक्शन बेल दबालो दोस्तों मैं मिलूँगा अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद थैंक्स पर वोचिंग जैहिन जैभारत